Hey friends, welcome back. चलिए शुरू करते हैं Love In The Air का पार्ट नंबर 26। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए तो वीडियो का एक्सप्लेनेशन शुरू करते हैं।
सो हमें आगे दिखाया जाता है पाई को जो कि हेल्प कर रहा होता है काम कराने में स्काई की, लेकिन तभी उसके हाथ में कट लग जाता है। स्काई यहाँ पर उसे लेकर काफ़ी वरीड हो जाता है और कहता है ओ my God, तुम्हें कट लग गया, दिखाओ मुझे ज़रा। यहाँ पे वो काफ़ी ध्यान से उसके हाथ को देखने लगता है। तो यहाँ पर पाई ये देख के काफ़ी ज़्यादा खुश होता है कि स्काई को उसकी कितनी ज़्यादा चिंता है। यहाँ पर बार बार उसकी चोट को देख रहा होता है स्काई, तो पाई यहाँ पे हंसने लगता है। स्काई उसकी तरफ देखता है और कहता है तुम हंस क्यों रहे हो? तो पाई कहता है लगता है इस चोट की वजह से मैं क्रेजी हो गया हूँ इसलिए हंस रहा हूँ। यहाँ पर स्काई उससे कहता है मजाक नहीं करो, तुम्हें चोट लगी है, अगर ज़्यादा डीप कट लगा है तो हम लोग डॉक्टर के पास जा सकते हैं।
यहाँ पर जो पाई होता है वो स्माइल कर रहा होता है। तो स्काई उससे कहता है इसमें फ़नी क्या है? पाई उससे कहता है कि मुझे ये देख के हंसी आ रही है कि तुम्हें मेरी इतनी चिंता हो रही है, तुम वरीड फील कर रहे हो मेरे लिए। तो यहाँ पे स्काई उससे कहता है मैं तुम्हारे लिए वरीड नहीं हूँ। स्काई की बात पे पाई हंसता है। स्काई वहाँ से उठ के जाता है और फर्स्ट एड बॉक्स लाता है और कहता है लाओ दिखाओ मुझे अपना हाथ। यहाँ पे वो उसके हाथ में बैंडेज लगाने लगता है। तो यहाँ पे जो पाई होता है वो उसके साथ मजाक करता है और कहने लगता है ओ my God, बहुत ज़्यादा हर्ट हो रहा है। स्काई उसकी तरफ देखता है और कहता है पाई। पाई यहाँ पे फिर स्माइल करने लगता है। स्काई यहाँ पे बैंडेज लगा देता है और उससे कहता है इसे पानी से दूर रखना और अच्छे से इस पर अप्लाई करना मेडिसिन, वरना फिर तुम्हें बाद में प्रॉब्लम हो सकती है। यहाँ पे जो होता है पाई वो अपने हाथ को काफ़ी ध्यान से देख रहा होता है और काफ़ी खुश होता है कि स्काई उसके लिए इतना वरीड है और उसके हाथ में उसने बैंडेज भी किया है। तो यहाँ पर पाई अपनी फिंगर को काफ़ी ध्यान से देखने लगता है और कहता है अगर तुम इस पर किस कर दोगे तो ये जल्दी से रिकवर हो जाएगा। यहाँ पे जो होता है स्काई वो ऐसा ही कर देता है और वो वहाँ से उठ के जाने लगता है। तो पाई काफ़ी हैरान होता है और उससे कहता है क्यों ना तुम एक बार फिर से कर दो। स्काई मना करता है। तो पाई अपने फिंगर को देख रहा होता है और स्माइल करता है। उसके नेक्स्ट मोमेंट में हमें दिखाया जाता है पाई को गैराज में पायु के ब्रदर के साथ, जहाँ पे वो अपनी फिंगर को ही देख रहा होता है काफ़ी ध्यान से। तो यहाँ पे जो पायु का ब्रदर होता है वो भी फिर अपनी फिंगर को देखने लगता है और कहता है एक्चुअली इसमें ऐसा क्या है जो तुम इस तरीके से देख रहे हो।
यहाँ पर वो पाई से कहने लगता है लास्ट टाइम तुम इतने सिली नहीं थे जितने मुझे आज लग रहे हो। तो पाई उससे कहता है तुम तो ऐसे बोल रहे हो जैसे कि हम लोग कई साल पहले मिले थे, मैं तुमसे लास्ट वीक मिला तो था। यहाँ पर उससे फिर कहने लगता है पायु का ब्रदर क्या तुम मुझसे मिले थे? तभी हम देखते हैं वहाँ पर पायु भी आ जाता है।
तो यहाँ पर साइफाई उससे कहने लगता है अरे तुम लास्ट वीक मुझसे नहीं बल्कि पायु से मिले होगे। और यहाँ पे वो उससे आगे कहने लगता है अजीब बात है, अब तुम्हें हम दोनों में डिफरेंस भी नज़र नहीं आ रहा है, तुम इतने क्रेजी हो गए हो। काफ़ी ध्यान से उनकी तरफ देख रहा होता है पायु भी।
यहाँ पर जो पाई होता है वो कहने लगता है कि मेरे पास टाइम नहीं है कि मैं किसी और के बारे में सोचूं, मैं तो सिर्फ अपने लवी डबी बॉय के बारे में ही सोचता रहता हूँ।
यहाँ पर जो पाई होता है वो काफ़ी ज़्यादा तारीफ़ें करने लगता है स्काई की और कहता है वो काफ़ी जेंटल बॉय है, लेकिन बेड पर वो बहुत अच्छा है। साथ में कहता है कि स्टार्टिंग में तो मुझे लगा था सिर्फ मैं उसके साथ सेक्स करना चाहता हूँ, लेकिन जैसे जैसे मैंने उसे ऑब्ज़र्व किया और उसके साथ टाइम स्पेंड किया तो मुझे पता चला कि मैं तो उसे पसंद करता हूँ और वो बहुत अच्छा है, वो काफ़ी लोनली है, उसे बस प्यार की ज़रूरत है। यहाँ पर वो स्काई के बारे में कहने लगता है कि वो स्माइल करता है, उसे लगता है कि मैं उसे नहीं देख रहा हूँ, बट मुझे पता होता है जब मैं सोता रहता हूँ तो वो मुझे हग करता है, सोचता है कि मैं सो रहा हूँ, लेकिन मुझे सब पता होता है, मैं सब नोटिस करता हूँ उसके बारे में। साइफाई और यहाँ पे पाई उसकी बातों को काफ़ी ध्यान से सुन रहे होते हैं। यहाँ पे जो पाए है वो सिर्फ ख्यालों में ही खोया रहता है स्काई के और उसी की काफ़ी ज़्यादा तारीफ़ें कर रहा होता है। तो यहाँ पे उससे कहने लगता है फिर साइफाई बहुत हो गया है अब। तो यहाँ पे फिर उससे कहता है पायु अरे रहने दो, ये अभी प्यार में है और अभी प्यार करना सीख रहा है। और ये कहते हुए पायु यहाँ पे हंसने लगता है। साइफाई कहता है ठीक है मान लिया। साइफाई यहाँ पर पाई से कहने लगता है तुम इस वीकेंड आने वाले हो पार्टी में? तो पूछने लगता है यहाँ पर पाई किसकी पार्टी? तो यहाँ पर वो लोग उसे बताने लगते हैं कि ऑफ के बर्थडे की पार्टी है। यहाँ पे पाई कहता है ठीक है मैं देखूंगा। तभी पाई के पास मैसेज आ जाता है स्काई का। स्काई उससे कहता है क्या तुम इस वीकेंड मेरे साथ शॉपिंग करने चलोगे? इस मैसेज को देखने के बाद तुरंत यहाँ पर कहने लगता है उन दोनों से पाई सॉरी मैं नहीं आ पाऊँगा इस वीकेंड, मुझे लगता है वेदर काफ़ी अच्छा है, काफ़ी लवली है, तो क्यों ना इस वीकेंड डेट पर जाया जाए। यहाँ पे वो उन दोनों को बाय बोल के वहाँ से चले जाता है। तो साइफाई कहने लगता है इसे कैसे पता कि वेदर अच्छा है और डेट पर जा सकते हैं। यहाँ पे उसे ध्यान से देखने लगता है पायु। फिर हमें दिखाया जाता है साथ में शॉपिंग करते हुए स्काई और पाई को। यहाँ पे पाई कहने लगता है स्काई से तुम्हें सभी लोग देख रहे हैं। तो स्काई उसकी तरफ देखता है और कहता है मुझे नहीं, सब लोग तुम्हें देख रहे हैं। तो यहाँ पर पाई अपनी तारीफ करने लगता है, कहता है ऑफ कोर्स मैं इतना हैंडसम जो हूँ और चार्मिंग भी हूँ। यहाँ पर उसकी तरफ ध्यान नहीं देता है स्काई। स्काई अपना सामान खरीद रहा होता है। पाई उससे कहने लगता है क्या हुआ? स्काई कहता है कुछ नहीं। पाई देखता है उसका मूड थोड़ा ऑफ सा लग रहा है। तो यहाँ पे वो कहने लगता है बेशक मैं कितना ही चार्मिंग क्यों ना हूँ, बट मैं चाहता हूँ कि मुझे सिर्फ तुम देखो। ये सुन के यहाँ पे अच्छा लगता है स्काई को। आगे उससे कहने लगता है पाई कि नेक्स्ट टाइम मैं ऐसा करूँगा, हम दोनों कपल टी शर्ट पहन के आएंगे, मेरे टी शर्ट पे लिखा होगा विल यू मैरी मी और तुम्हारे पर यस, ताकि सभी लोगों को पता चल सके कि हम दोनों साथ में हैं, तुम मेरी वाइफ हो और मैं तुम्हारा हबी हूँ। ये सारी बातें सुन के स्माइल तो कर रहा होता है स्काई, लेकिन पाई की तरफ रिएक्ट नहीं करता इस तरीके से। यहाँ पर फिर उसे कहने लगता है पाई इसके बाद हम दोनों मिलके कपल टी शर्ट खरीदने चलेंगे। स्काई उससे कहता है क्या बेकार की बातें कर रहे हो? पाई उससे कहता है बेशक मैं बेकार की बातें कर रहा हूँ, लेकिन मैंने देखा तुम स्माइल कर रहे थे। तो यहाँ पर पाई से मना करने लगता है स्काई कि नहीं मैं स्माइल नहीं कर रहा था।
स्काई दूसरी तरफ जाके और सामान देखने लगता है तो पाई उससे कहता है ये सब चीज़ें तो तुम्हारे पास थी, तो तुम ये सब कुछ क्यों ले रहे हो। यहाँ पर स्काई उससे कहता है एक्चुअली ये सब चीज़ें मैं यूनिवर्सिटी में भूल गया था, वहाँ पर मैंने फिर जाके चेक किया तो सारी चीज़ें गायब थी। स्काई यहाँ पर कहने लगता है अगर तुम यूनिवर्सिटी में अपना वॉलेट भूल जाओगे तो शायद वो मिसिंग ना हो, लेकिन ये सब सामान बिल्कुल मिसिंग हो जाएगा। यहाँ पर वो इन सब चीज़ों को कलेक्ट कर रहा होता है तो उससे कहने लगता है पाई तुम ये सब चीज़ें यूनिवर्सिटी से भी तो परचेज़ कर सकते थे। तो स्काई उससे कहता है वो एक्चुअली यहाँ पे सस्ता मिलता है इसलिए मैं यहाँ से ख़रीद रहा हूँ। पाई यहाँ पर उससे कहने लगता है ओ तुम यहाँ पे सामान सस्ता खरीदने के लिए आए हो या फिर मेरे साथ डेट पे आना चाहते थे, इसलिए तुमने ये एक्सक्यूज़ चुना है ना। स्काई उससे कहता है ऐसी कोई बात नहीं है। पाई कहता है अच्छा। स्काई यहाँ पे उससे यही बोल रहा होता है नहीं यहाँ पे हर चीज़ काफ़ी सस्ती मिलती है। स्काई वहाँ से जाने लगता है तो पाई ये सब कुछ देख के काफ़ी स्माइल करता है। उसके बाद उन दोनों को एक साथ लंच करते हुए दिखाया जाता है जहाँ पर पाई कहता है कि तुमने लंच करने के लिए इसी प्लेस को क्यों चूज़ किया है। स्काई उससे कहता है कुछ नहीं बस मेरा मन था। पाई उससे कहता है कहीं इसलिए तो इस प्लेस को चूज़ नहीं किया क्योंकि मुझे हॉट पॉट बहुत पसंद है। स्काई कहता है नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है।
पाई उससे कहता है बट मुझे तो कुछ ऐसा ही लग रहा है। और वो यहाँ पे स्माइल करते हुए उसे देखने लगता है। यहाँ पर स्काई काफ़ी अच्छे मूड में होता है और उसकी कंपनी को एंजॉय कर रहा होता है तो वो यहाँ पे अपने हाथों से उसे खाना भी सर्व करता है।